सुप्रीम कोर्ट ने आज punjab हरियाणा हाई कोर्ट के उस आदेश पर रोक लगा दी है जो punjab हरियाणा हाई कोर्ट ने मुख्यमंत्री निवास के बाहर की सड़क को एक मई से खोल देने के लिए एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे कहा था। ये सड़क punjab में आतंकवाद के जमाने में 1980 में इस सड़क को जो मुख्यमंत्री निवास के सामने है उसको सुरक्षा की दृष्टि से बंद कर दिया गया था। आज इस पूरे मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हुई, जिसमें punjab सरकार की तरफ से भी और यूनियन टेरिटरी चंडीगढ़ की तरफ से भी वकील पेश हुए। उनमें से एक वकील Varun Chugh साहब हमारे साथ हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश में क्या कहा गया, उनसे बातचीत करते हैं। वरुण जी, स्वागत है आपका। वरुण जी, आज जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है, मोटे तौर पे क्या आदेश पारित?
आज सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो हाई कोर्ट का जो ऑर्डर था कि जो चीफ मिनिस्टर के घर के बाहर की जो सड़क है 500 मीटर का, उसको खोलने के लिए ट्रायल बेसिस में ऐसा punjab हरियाणा हाई कोर्ट ने आदेश दिया था। तो उसके अगेंस्ट सर, punjab सरकार और यूटी चंडीगढ़ ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी फाइल की कि ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि वहाँ पे थ्रेट है, इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है। जैसे आप जानते हैं punjab में कैसे पॉलिटिकल किलिंग्स और किलिंग्स हो रही हैं, तो ऐसी सिचुएशन को देख के it is not the right time कि वो रोड को खोला जाए और ऐसा अप्रोप्रिएट स्टेप्स लिए जाएं कि CM की सिक्योरिटी ब्रीच ना हो। तो उसको ध्यान रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दोनों साइड को सुना। और जबकि यूटी चंडीगढ़, जिसके लिए ब-, माननीय Tushar Mehta ji solicitor general appear कर रहे थे, जो हमें लीड कर रहे थे कोर्ट में, उन्होंने भी यही कहा ठीक है इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है तो हम we will not come in the way of intelligence, intelligence has to decide कि CM की कितनी सिक्योरिटी रहनी चाहिए, कितनी रोड ब्लॉकेज रहनी चाहिए, तो उस पर भी ध्यान रखा जाए। और जबकि सुप्रीम कोर्ट ने एक और बात कही कि देखो इसमें कोई भी पब्लिक को इनकन्वीनियंस ना हो, इसका भी ध्यान सरकारें रखें। तो उसमें हमने कहा ठीक है जो भी आदेश है उसकी पालना होगी, पर वो 500 मीटर का नहीं खोलना चाहिए क्योंकि उसमें पीएम CM की सिक्योरिटी ब्रीच हो रही है।
एक चीज और सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने आदेश में कहा है कि वो ये नहीं चाहते हैं कि किसी तरह का अनटुवर्ड इंसिडेंट हो, कोई ऐसी हैपनिंग हो, इसलिए सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये ज़्यादा जरूरी है कि उसको रहने दिया जाए जैसे पहले।
बिल्कुल ठीक है, आज सुप्रीम कोर्ट में इसको अच्छे से सुना गया, दोनों, अ, एडवोकेट जनरल punjab, अ, punjab के भी पेश हो रहे थे और solicitor general of India mister Tushar Mehta ji भी अपेयर हो रहे थे। दोनों ने पक्ष रखा और दोनों ने बताया कि इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है, इस पर हमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए कोर्ट को। एक इंटेलिजेंस एक अपने सिस्टम से काम करती है पुलिस और इंटेलिजेंस। जैसे आपको मालूम होगा सिद्धू मूसेवाले का जैसी सिक्योरिटी ली गई 2 दिन पहले और उसके बाद ही उस पर अटेम्प्ट कर दिया गया, तो ऐसा सारा कोर्ट को बताया गया कि punjab has a history of doing these things, punjab में ऐसे कई लोग हैं जो punjab की सिक्योरिटी के साथ खेलते हैं, तो इस, इस चीज़ों को ध्यान रखते हुए उन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसमें इंटरफेयर ना किया जाए और उसको स्टे कर दिया हाई कोर्ट के जो ऑर्डर था। तो अब जो 500 मीटर का वो रास्ता था उस पर स्टे है जो हाई कोर्ट ने एक ट्रायल बेसिस पे खोलने के लिए कहा था।
तो ये टेम्परेरी स्टे है क्योंकि चुनाव का टाइम है, अभी पॉलिटिकल कैंपेन बढ़ेगा, लोग जाएंगे, खुद मुख्यमंत्री कई जगह चुनाव प्रचार कर रहे हैं, तो ऐसे में ये फैसला टेम्परेरी स्टे है, इसकी सुनवाई आगे होगी या ये परमानेंट?
नहीं नहीं, ये परमानेंट स्टे नहीं है, बट सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अब इसको आगे आफ्टर वेकेशंस, समर वेकेशंस के बाद ये मैटर टेकअप होगा और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट देखेगा। यूटी को भी बोला है और पुलिस को भी बोला है फाइल करने के लिए, एफिडेविट फाइल करेंगे, उस टाइम पे रिव्यू करेंगे क्या उस टाइम पे इंटेलिजेंस का क्या कहना है। But as of now supreme court ने स्टे कर दिया है, उस 500 मीटर का जो ट्रायल बेसिस पे खोला था उसको बंद कर दिया, उसको स्टे कर दिया कि वो बंद ही रहेगा as per the security information intelligence agency.
धन्यवाद। Varun Chugh साहब साफ तौर से कहते हुए कि आज का जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है ये एक इंटरिम स्टे है और वेकेशंस के बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने आ, दोनों ही पक्षों को कहा है कि आप सिक्योरिटी डिटेल्स बताइए, पुलिस को भी कहा है, और ये सिक्योरिटी डिटेल्स के बाद अब इस पूरे मामले की सुनवाई वेकेशंस के बाद होगा। लेकिन फिलहाल के लिए punjab हरियाणा हाई कोर्ट के उस आदेश को आज सुप्रीम कोर्ट ने उस पर रोक लगा दी है जिसमें मुख्यमंत्री निवास के बाहर की 500 मीटर की सड़क को खोलने का आदेश दिया गया था। कैमरामैन फिरोज के साथ अजय झा, DainikSavera, delhi.
देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें DainikSavera TV, YouTube, Facebook, Instagram, X और व्हाट्सएप चैनल पर।